हेलो दोस्तों नमस्कार आज हमारे पास यह अपो एवन के मॉडल है दोस्तों ठीक है यह हमारे पास है और हम इसमें कॉंबो फोल्डर को फिट करेंगे आप लोग इसे देखके सीख भी सकते हो कैसे इसे फिट किया जाता है तो सबसे पहले ठीक है हम यहाँ पर से हम ट्राली इसे इसको रिमूब करना है और उसके बाद यहाँ पर जो हम फोल्डर लगाने वाले है जो हम जैसे लगाने वाले हैं उसको ना यहाँ पर चेक करेंगे एक दूकान पी अगर जाते हो launch अब भूलड़ फहां पर भी उसी तरीके से चेख कर ना है फोल्डर ले आओ फिर सोप करना है आप वहाँ पर fit कर सकते हो ठीक है तो आपको और अगर आपने पहले से लाके रख लिया तो आपको इस तरीके से चेक करना हो ठीक है तो मैंने इसे पहले से लाके रख लिया था तो इसलिए हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारा folder कहीं ब्लिंग तो नहीं कर रहा है या फिर आटोमेटिक तो नहीं चला है या कहीं ब्लेक हो गया रहा तो नहीं है यह चीज हमें चक्करना होता है तो अभी हमने इसको लगा दिया और यह ओपन भी हो गया है आप लोग भी देख रहों यहाँ पर और यह हमारा टच म hedge funds यहां पर लिखने के बाद में हमारा टिच काम कर रहा किनी काम कर रहा है कि एसी को चेक करना होते हैं दोस्तों को इसी करने के बाद ही Jagia फोल्डर को फिर आप चेक करेों पहले नहीं करना है और पष्पर कर लेना है वो सभी है कि ठीक है उसके बाद याहां पर हमको वैटरी का ये पनी है दोस्तों इस पनी को आपको यहां से निकालने के बाद में क्पिर यहां रिमूवल को पकड़ЕТ आपको यहां पर दियान रहें दोस्तों बैटरी निकला होना चाहिए ने तो आपको पता तूट जाएगा ठीक है और फिर इधा बैटरी के नीचे ये पनी लगे होती दोस्तों इस पनी को निकालना है क्योंकि ये पनी हमारा जो होता है डिस्प्ले वगेरा का वायर है इसी को आपको चिपका के रखती है ताकि यो फिट रहे इधर तर ना घोमे ना डोले ठीक है और यहां पर हमको अपना ये डिस्प्ले जो है अपना SMD मसीन से हमको इसको यहां पर जैसे गरम कर लेना है उसके बाद में फिर आपको इस तरीके से निकाल लेना है आप चाहो तो आपको मतलब रिमूबल के साइटा से भी निकाल सकते हो लेकिन हमने इसको हीट करके यहां से तरीके से निकाल लेति अरआम निकालने के बाद आप पुराना डिस्प्ले पर को यहां उसको साइड में कहीं भी पुराना गम नहीं है बिल्कू लोग के है अब हम इस पर क्या करेंगे गम एपलाई करेंगे ठीक है जिसे हमें फोल्डर को चिपकान आनफेश करेंगे तो एपलाई कैसे करनी है आप लोग को कैमरा और संसर को छोडने के बाद में आपको सारे जगांपे एपलाई कर देने इस तरीके से ठीक है आपको कैमरा और संसर यहां उपर होता है दोस्तों बीच ओ बीच में आपको यहां इसको छोड़ने के बाद में आप सारे जगां पर एपलाई कर दीजे गम को ठीक है और अब हम यहां पर अपना यह निया वाला फोल्डर जो है इसे हम चेक करें ठीक है यहां पर इसको मतलब इससे यहां पर रखेंगे ठीक है चिपकाएंगे तो अभी हमको यहां फोल्डर में अपना यहां पर दोस्तों एक पन्नी लगी होती है ठीक है उस पन्नी को आपको निकाल देना है और इसके बाद यहां पर अच्छे से इसको चिपक करके रखे इधर उधर ना भागे अधर्वाइस आपका जो है वो तेच जो है आटोमेटिक काम करने की संभावना या जो हमारा आर्थिंग होता है वो नहीं पाता है ठीक है तो इसलिए हम इसको थोड़ा से चिपका देंगे तक कि चिपक कर रखे क्योंकि जो बैटरी के कता दूमना था तक कि आपका जो बाहर आगuş है कि वो निकल जाये तक हो जाय साफ करने के लिए और यहां पर फिर हमको अपने यहां पर पद्ता लगा देना है अर एक उभली यहां seguridad रखने के बाद में आपको शारे इनेट यहां पर स्कूरू जो है उसको यहां पर टॉय करते करने के बाद में इस तरीके से अब टाइट करने के बाद में दौस्तों हम यहां पर आपना अपी अपर यहांपर सब लगाएंगे तो 이ow nochmal झाल उसको यहां पर को पहले चढ़ाएंगे उसके बाद फिर आराम से करके इस तरीके से दबा देंगे आराम से दबाना है दोस्तों ताइकि आपका जो डिस्प्ले होगार है और मतलब दब न जाए और फिर यहां पर आपको यहां पर इसको ओपन कर लेना है ठीक मुबाइल को ओपन करने के खुमाने ठीक है तो यह हमारा 1 हो गया यह क्या दो हो गया यह 3 हो गया इस तरीके से आपको 3 वर आपको रबड अधे लगा देना थीक यह तरीके से 5 नपहला एसे लगा तो और यहां पे तरिकल आप चैनल को सब्सक्राइब कि जीगा मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई ओके दोस्तों